अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel cook with Hani. आज मैं आपसे egg और ब्रेड के स्नैक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए हम रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं, मैंने आठ स्लाइसेस लिए हैं। अब हम इसको स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे। जिस तरह मैं काट रही हूँ उसी तरह से आपको काटना है। इसी तरह हम सब स्लाइसेस को काट लेंगे स्क्वायर शेप में। मैंने सब ब्रेड स्लाइसेस को काट लिए हैं स्क्वायर शेप में, आप देख सकते हैं इस तरह का। यहाँ पर मैंने फ्लेम पे पैन रख लिया है। अब हम इसमें बटर ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे टू टेबल स्पून जितना बटर ऐड कर रही हूँ। अब हम बटर को मेल्ट कर लेंगे। अब बटर अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब मैं ब्रेड के पीसेस इसमें ऐड कर रही हूँ। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने अच्छे से इसको रोस्ट कर लिया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। यहाँ पे मैंने बाउल ले लिया है। अब हम इसमें अंडे ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे चार अंडे ले रही हूँ। अब हम इसमें साल्ट ऐड करेंगे। मैं वन टीस्पून साल्ट ऐड कर रही हूँ। अब हम इसमें half teaspoon black pepper powder add करेंगे। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें चॉप ऑनियन ऐड करेंगे। मैं वन फोर्थ कप यहाँ पे चॉप ऑनियन ऐड कर रही हूँ। अब इसमें चॉप ग्रीन चिल्ली ऐड करेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चॉप कैप्सिकम। मैंने टू टेबल स्पून यहाँ पे कैप्सिकम लिया है। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ chop green coriander leaves one tablespoon. इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ब्रेड के पीसेस डालेंगे। अब इसको डाल के हम अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। इसको हल्के हाथों से मिक्स कीजिएगा, वरना आपके जो ब्रेड के पीसेस हैं वो टूट सकते हैं। अब मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मैंने फ्लेम पे पैन रख लिया है, वही पैन जो मैंने ब्रेड रोस्ट किया था। अब हम इसमें बटर ऐड करेंगे। मैं टू टेबल स्पून इसमें बटर ऐड कर रही हूँ। अब हम इस बटर को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। अब हमारा बटर अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें ब्रेड ऐड कर देंगे।
अब हम इसको लो फ्लेम में रख के इसको अच्छी तरह से पका लेंगे। बार बार हम बीच में इसको चलाते रहेंगे। अब देख सकते हैं कि हमारी रेसिपी रेडी हो चुकी है। आप मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, अपने बच्चों को ज़रूर बनाकर खिलाएँगे, बहुत ही टेस्टी बनता है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल बटन को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको आसानी से मिल सके। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। मेरा वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।